नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Pradeep Kumar Bangde. आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, इस, जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। आपकी फरमाइश में मैं आज आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपके जो पेशाब में जलन होता है उसको घरेलू इलाज से किस तरह से उससे राहत पाएँ। तो सबसे पहले दोस्तों, नारियल का पानी जो होता है उसमें जो है आप पाँच ग्राम गुड़ और एक चम्मच धनिया पाउडर मिलाकर इसे सुबह खाली पेट लें। इसे चार से पाँच दिन आप लेंगे तो इससे आपको बहुत राहत मिलेगी। दूसरा है आंवले का जूस। दोस्तों, आंवले का जूस आप बहुत फ़ायदेमंद होता है, तो आप इसे खाली पेट सवेरे लें, इससे भी आपको बहुत राहत मिलेगी। दोस्तों, अगला उपाय है धनिया। तो दोस्तों, धनिया जो बाज़ार में मिलती है उसको लाइए, अच्छे से साफ़ कीजिए, पचास ग्राम करीब, और उसे जो है अच्छे से उबाल लीजिए। उबाल के उसका जो है पानी निकाल के, छान के उसका पानी अलग कीजिए और उसे सुबह शाम आपको लेना है। तो एक एक गिलास सुबह शाम लीजिए, आपको ज़रूर राहत मिलेगी। तो दोस्तों, बेकिंग पाउडर का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेकिंग पाउडर जो आपको मिलता है बाज़ार में उसको लाइए और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर एक गिलास पानी में आप डाल के सवेरे सवेरे खाली पेट लीजिए। सात से आठ दिन तक आप करेंगे तो आपको निश्चित रूप से इससे फ़ायदा होगा। दोस्तों, अगला उपाय तो आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पीना है, क्योंकि पानी एक ऐसा चीज़ है जिसे आप जितना ज़्यादा पियेंगे उतना ज़्यादा आपको राहत मिलेगी। दूसरा दोस्तों, अपने गुप्तांगों को जो है अच्छे से दो से तीन बार इसको धोएं एक दिन में। और अगला उपाय है आधा ग्लास चावल के मांड में चीनी मिलाकर इसे पिएं, ये आपको बहुत फ़ायदेमंद होगा। अनार का शरबत रोज़ पिएं, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों, अपने खाने में तरबूज, खीरा और ठंडी चीज़ें ज़रूर लें, इससे आपके पेशाब की जलन में आपको बहुत राहत मिलेगी। दही ज़रूर खाएं, कोशिश करें कि सुबह गर्मी के दिनों में जो है एक कप दही सुबह खाएं, एक कप दही शाम को खाएं, इससे आपको बहुत राहत मिलेगी। और पानी पीना न छोड़ें, पानी जब जितना ज़्यादा पियेंगे उसी से आपकी जो है पेशाब की जलन जो है दूर होगी। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने मित्र Pradeep Kumar Bangde को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।